को कैसे solve करते हूँ चलिए हम बढ़ते हैं अपने पहले question की तरफ first question है polling के लिए ready रहना है polling के लिए थोड़ा time आज ज्यादा दे सकता हूँ क्योंकि आप concept से aware नहीं हो जितना आप कोगे उतना concept को मैं साथ-साथ में करता रहूंगा ठीक है यह हमने अभी तक पढ़ा नहीं विच आफ दी फॉलविंग प्रिंसीपल सुजेस्ट देट डिफरेंट बॉड़ी पार्ट्स डेवेल्प एट डिफरेंट रेट्स एट वेरियस स्टेजिज ऑफ डेवल्पमेंट अब इसको समझना है question को थोड़ा सा समझा देता हूं stages of development को आप पहला समझ लीजिए एक सबसे पहले prenatal stage है prenatal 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 stage में nine month का period है अब nine month के period में और यह बर्त हो गया delivery हो गई उसके बाद infancy period हम दो स्टेजिज को सॉल्व करना है सिर्फ दो स्टेजिज को लेके चल रहे हैं तो प्री ने वह कह रहा है different body parts for example different body parts क्या है एक मैंने यहां head मना लिया यह जो है body parts यह धर हो गया यह आपकी जो बायू है arms है वह ना sorry ज्यादा बन गए है यह legs हो गई हमने body part की example यहां ले ली यह portion arms legs वह कहता है कि सभी different rates से different speed से develop होते हैं तो यह principle कौन सा हो सकता है development is unidimensional अब आपने क्या करना है जो पिछली class लगाई थी dimension की domains की बात की है तो यह देखना है unidirectional के एक ही direction की तरफ हम change of behavior change of body होता है development is discontinuous के continuous का principle है जन्हों ने पढ़ा है उनको पता है कि कौन सा principle है अब आपने जवाब देना है तीसरा है direction of development is proximo distal and cephalocodal polling start होने लगी है आपने answer देना है जो मैंने थोड़ा explain किया है उसको सोच के कि हमारे पहली stage में और दूसरी stage में जा तीसरी stage में के पार्ट differently difficult question है यह मानने वाली बात है yes polling start सोचना है अभी आपने unidimensional अपना answer सोच लीजे ना उसके बाद display होगी हाँ unidimensional first है unidirectional second third is discontinuous and fourth is direction of development is proximo distal and cephalocodal अभी टाइम लगा रहे हैं मैं आपको logic दे रहा हूँ कि head के बारे में legs के बारे में और कि arms के बारे में क्या जब आप मदर के पेट में थे जहां आपने दिखा होगा तीन स्टेजिस होती है प्री नेटल की क्या सभी औरगन एक ही स्पीड से डेवेल्प होते हैं जा एक औरगन दूसरे से ज्यादा डेवेल्प हो जाता है प्री नेटल की एक्जांपल दे रहा हूं तो इन फैंसी की भी ले सकते हैं ओके डी ऑप्शन आप्ट किया है 45 ने कोई एक जना बता सकता है कि क्यों किया यह जो मैंने लॉजिक बताया था उसके बेस पर है जहां आपको प्रीविएस कोई नॉलेज थी या कोई और स्टैटेजी अप्लाई की मैं तीन बातें बताऊंगा किसी ने बात करनी है हम आगे चलें चलें आगे फॉर्थ हमने ऐसी कर दिया क्यूंकि फॉर्स सेकेंट थार्ड नहीं लग रहा था क्यूंकि यूनिडिमेंशनल तो होई नहीं सकता सिंगल वन पे नहीं है आप ठीक चल रहे हो ऐसे question को solve करना है अपने अगर लग रहा है कि यह नहीं लग रहे हैं आपने एक strategy अपनाई है यही तो बताना है इसे कहते हैं option delete करने की strategy जो नहीं लग रहा उसको डिलीट करते जो बाकि जो बचा है उसको right response देतो और आपका response right हो गया है अंसर इसका ये है कि हमारा जो प्री निटरल ये दो मन्त के बेबी की जो अभी हुए है प्रेगनेंसी के दुरान है तो उसका है उसका है जो है 50% वही डेवेल्प हुआ है इट मींज बाकी की स्टेजिज में हेड के इंक्रीज होने की स्पीड बहुत कम है यहां पो तो बहुत ज्यादा कम लेकन यहां सबसे ज्यादा है सिर्फ इस बात को ले ले तो उसके बाद जो में पार्ट आपका डेवेल्प होता है में वो स्पाइन और जब बेबी बनता है एक सेल से, उसके बाद होता है head. पहले head हो गया, spine के साथ ही. लास्ट में होते हैं ये, it means head to down चलते हैं. ये जो development है, इसकी direction जो है सबसे पहले head की है, उसके बार नीचे वाले पार, नीचे वाले पार और नीचे वाले पार. इसको बोलते हैं सी फैलो इसको याद रखने के लिए शबद हिंट दे रहा हूं सी से सिफैलो और सी से सिर सिर पहले डेवेल्प होता है सिर को बचा जनम लेने के बाद पहले कंट्रूल करता है ये सिफेलो कॉडल हो गया दूसरा है कि स्पाइन कॉड सेंटरल जो है वो पहले डेवेल्प होती है उसके बाद ये शोल्डर उसके बाद आम उसके बाद जो हैंड है तो ये सेंटर से पेरिफरल डिस्टल मीन डिस्टेंस की तरफ जो डेवेल्पमेंट होती है इसको कहते हैं प्रॉक्सीमो डिस्टल बहुत कॉश्चन इस पर आते हैं आपने कनफ्यूज नहीं हो ना आपने सिर्फ से फैलो को याद रखना है सिफैलो में सिर्फ बाकी दूसरा है प्रॉक्सीमो डिस्टल वह उसके उल्ट है वह सेंटर से बाउंडरी की तरफ जाता है next question की तरफ बढ़ते हैं यहां पर किसी ने बात करनी है कर सकते हैं क्योंकि आज सिर्फ question है next है हमारे पास which of the following statement is correct अच्छी तरह से पढ़ना है समझ लेना है उसके बाद आपने अपना answer त्यार रखना है फिर time ज्यादा नहीं दूगा children's correct देखनी है इसको अंडरलाइन कर रहा हूं मैं क्योंकि यह हमेशा देखना है कि statement positive है जा negative है और उस word को अंडरलाइन कर लो आपके brain में चला जाता है children's development take place in socio-cultural context अंडरलाइन कर लिया चाइल्ड हुड इस पीरिएट एट कैन बी डिवाइड़ इन्टू 10 stages यहां 10 था ओके मिस हो गया children's thinking is not in not है influenced by social interaction कल हमने बात की थी न किया एक domain दूसरी domain को प्रभावित करती है हमने hundred percent है इनको separate नहीं किया जा सकता यह सीखा था यहां पर thinking आगई cognitive और यहां पर आगया social हाना कि यह इसका प्रभाव इस पर नहीं पड़ता यह statement कह रही है आपको ठीक लगता है देखिए children's development is solely only determined by genetics genes मतलब यह statement कह रही है कि environment जा nurture development में contribute नहीं करता है अब आपने सोचना है कि कौन सी correct statement है yes polling start होती है अभी first है कि social cultural में होती है दूसरा के दस category है childhood की तीसरा social interaction से influence नहीं होते बच्चे की thinking जिसे cognitive aspect कहते हैं और children's development is solely determined by genes environment का कोई रोल नहीं है yes answer आगए ज्यादा time नहीं लगाना आप correct कह रहे हो इसको यह कैसे हुआ भी correct यह कैसे हो गया है यह नहीं किसी स्टेज की childhood तो दस साल से छोटा पीरड है राइट आंसर इस मैंने कल कहा था के प्याजे यह अंडरलाइन कर लो सारी पैडागोजी और cdp का 90% का निचोड है हर वीडियो में होगा प्याजे वाए गौस्त की ब्रूनर और जहां constructivism इसने पीछा नहीं छोड़ना इसे मैंने एक मिनिट में कैसे सॉल्व किया कि मुझे constructivism पता है और constructivism का दा बैस्ट वॉर्ड यहां हुआ है सोशो कल्चरल context context mean real situation में बच्चे को जब छोड़ा जाता है आपने ट्रैफिक रूल सिखाने हैं आप ट्रैफिक में ले गए एक है classroom में सिखा रहे हो तीसरा है बुक पढ़ने के लिए देदी आप देखो तीनों में से कौन से में better learn करेगा दस नहीं है statement अच्छा यह क्यों गलत है क्योंकि social cultural social interaction से thinking जो है influence होती है यह भी भाई गौस्ट की ने कहा है कुछ पूछना है आपने अच्छा children's development is solely determined by genes अच्छा भाई जो अगर सब कुछ fix genes ने कर दिया तो environment तो education तो school की क्या जुरूरत थी हाना यहां स्टेटमेंट बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा यह गलत हो गई यहां तक किसी ने बात करनी है next हम चले है right answer is first okay next है question आपका यह रहा next question चोटा सा है चोटा सा क्योंकि आपने theories नहीं पड़ी इसका right answer शायद नहीं पता होगा लेकिन एक्स्पेंज करो दे प्रोसेस ऑफ प्रीडिटर्माइंड अनफोल्डिंग आप अब यह हमने पड़ा है भी पहली class जो लगाई थी ना growth, development, maturation, learning उसके कितने question किये थे अब देखो unfolding मैं ऐसे ऐसे करके कह रहा था कि वह वाली बात जात करो genetic gene सबसे ज्यादा किसको कर रहे है डिस्पोजीशन ट्रेड से characteristics यह तीन word predetermined पहले से ही निर्धारित है तो यह बात यह process कौन सी है adaptation है यह adaptation आपको नहीं पता यह प्याजे की प्याजे की theory अगर समझ नहीं है पाया get पता नहीं मैं ज्यादा तो नहीं हैं देखा प्याजे को यहां भी नहीं छोड़ा उन्होंने यह और देखो यह learning है genes के साथ ही learning होती है कि experience के साथ होती है ऐसे सोचो socialization genes के साथ ही होती है जा social interaction के साथ होती है maturation आपके पास सामने है answer देंगे polling yes इतना time नहीं दूँगा polling हो जाएगी सिर्फ इतना बता दीजिए कि आपने adaptation दो तिन जानों ने किया सबसे ज्यादा right answer वैसे किया है कितने percent है दिखाई नहीं दे रहे 40 percent ने maturation किया है हमने maturation की definition ही की की थी बड़ा एच लिखा था बड़ा एच और छोटा सा य यह बात की थी कि है रिडिटी मतलब जहां है रिडिटी आएगा वहाँ जीन्स आगए जनेटिक प्रोग्राम हैं गागी है रिडिटी इतना ज्यादा influence करती है environment सिर्फ timing को मा थोड़ा सा influence कर सकता है यह बात हमने की बारे में पड़ी थी adaptation process learning की ही process है learning की process है यह भी learning की process है जिसमें learning आ गई रजे उसमें experience dominate कर जाता है और maturation में हेरेडिटी नेचर जा जीन्स तीन बाते कहीं थी आके चलें नेक्स्ट है question doubt होगा साथ-साथ में पूछना है क्योंकि हम नए question एक तरह से कर रहे हैं नेक्स है डैश इस एप्राइमरी एंड डैश इस सेकेंडरी अजंट और socialization बहुत simple question है और बहुत repeat होता है इसका अंसर देना है family primary है और school secondary है जब media primary है family secondary है school primary है media secondary है media primary है neighborhood secondary है ऐसे answer बहुत आसान है देखो आपके लिए primary क्या है family है कि स्कूल है किसी बच्चे के लिए media है जा family है इसमें से कोई option चुल लिया है answer इतना time नहीं दोगा next polling हो गई है आपका answer ओ वावी वाव आ गया yes 90 75 75 परसंट का right answer कैसे सोचना है इसको समझे लो थोड़ा family यहां answer कहां पड़ा था यह देखो family क्योंकि primary है अगर आपने यह मतलब ज्यादा लर्न करना है तो अगर primary agent आपने देखने हैं तो सिर्फ primary agent पेरेंट्स हैं sibling है family ही है बाकी सारे ही secondary है क्योंकि यही पहली एक option में रखा है that is why this is the right answer school भी secondary है क्योंकि primary कैसे है family में and culturation and culturation इस पर question आएगा इंटर्न लाइजेशन इंटर्न लाइजेशन आफ कल्चर ऑफ कल्चर ठीक है उसमें आपकी भाषा आगी आपकी religious value moral values आगी है यह आ जाता है वो बच्चा कहां से लेगा वो उसको adapt कर लेता है हम एक घर जाके तसली क्यों मिलती है अच्छा क्यों लगता है क्योंकि वहां पर पले हैं कंडिशनिंग हुई है तो उनको हमने इंटर्नलाइज मीन अपनी personality में एक्सेप्ट मैक्सिमम एक्सेप्ट कर लिया है ठीक बाहर स्कूल को पहले एक्सेप्ट नहीं करते अभी इंटर्नलाइजेशन नहीं हो जब आप स्कूल को भी एक्सेप्ट करने लगते हो जितना करने लगते हो आप प्रेम करते हो अगर मैरिज करते हो पहले एक्सेप्ट नहीं करते हैं जब वो एक्सेप्टेंस हंडर्ड परसंट उस फैमिली की आ जाती है तो इंटर्नलाइजेशन होगी आगे चलते हैं मेरे ख्याल में टाइम में ज्यादा ले रहा हूं अब थोड़ा सा जल्दी से चलूंगा नेक्स्ट क्वेश्टन है अकॉर्डिंग टू कोहलबर्ग वट इस दी प्राइमरी बेसिस फॉर सेवंट एथ यह ओल्ड चिल्डरन्स मॉरल डिसीजन सोशल आडर मेंटेनेंस सोशल कॉंट्रेक्ट मेंटेनेंस पनिश्मेंट एंड ओबीडियंस कोहलबर्ग शबद आता है तो इसके तीन फेज बना लेने हैं आपने एक यह हो गया दूसरा यह हो गया तीसरा यह हो गया मेरे ख्याल में मैं उदर जाके समझाओं आपको बोर्ड बोर्ड पर यहां बोर्ड पर जाता हूं यह रहा यहां चलते हैं यह रहा आपका पहला स् स्टेज त्यूरी जो स्टेज त्यूरी है वो कहेगी डिस कंटिनूस है डेवल्पमेंट यह मैंने एक कॉशन का अंसर दे दिया अच्छा यह से मिडल को लिख लो कि यह यहां पर सोशल रूल की वह बात करता है सोशल रूल ठीक है इट मीज बच्चा जब इस स्टेज पर है उसे प्री सोसाइटी के रूल फॉलो नहीं करता बच्चा यह उपर वाली स्टेज को क्या है कि यहां सोसाइटी के रूल बदल दिये जाते हैं किसी के बड़े भले के लिए यह सेंट्रल आइडिया है कोलबर्ग का इतना ही तो उन्होंने पूछा है पनिश्मेंट अब जा लगता है कि हम सोशल रूल को अक्सेप्ट कर लेते हैं इतना सोचो अगर कर लेते हैं तो सोशल वाली कोई और यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल सिक्स्थ हैं लास्ट कंडिशन है जो आपके बड़े संथ हैं गुरु नानक देव जी महात्मा बुद्दु जी उन्होंने एथिक्स जो अपनाए हैं तो वहां बच्चा पहुंच गया होगा आप देखो आंसर दो कौन सा बच्चा है येस पोलिंग जल्दी टाइम नहीं दूँगा बहुत आज मैंने क्लॉक लगाया है पांच क्वेश्चन हुए हैं अभी येस आंसर दीजिए जल्दी से मैं आंसर के लिए सिर्फ आपको दो तीन सेकेंड दूँगा इससे ज्यादा नहीं दूँगा अभी तक जो आंसर आए हैं उन में से चल रहा है क्या है राइट आंसर यहां से सबसे ज्यादा ठीक चल रहा है ठीक सो चले हो आप सी इस राइट अंसर येस उड़ा दीजिए डिस्प्ले यह देखिए क्योंकि सोशल अभी तक एक्सेप्टेंस पूरी नहीं आई इस एज में अगर आपने इसका डायाग्राम भी देखना है जल्दी से करना है तो आपको यह दिखा देता हूँ यहां पर फिर आज लंबा हो जाएगा काम यार यह रहा इसमें देखिए चार स्टेजिज तीन फ क्या है कि अथार्टी पनिश करती है इसलिए मैं मौरल बना हुआ हूँ इतनी बात है तो चार से दस वाला क्वेश्चन पूछा गया है यह जो चार से पहले है बच्चे का मौरल बहेवियर नहीं होता को बरकित मतावर यह भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो यहां यह इसको सेंट्रल आइडिया लीजिए और यहां पर हमारा आंसर पड़ा है वो देख लेजिए वापस चलते हैं यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ सीरियेशन ध्यान से देखना वर्ड को अगर आपको नहीं मीनिंग पता तो फिर भी आप इसको अंडरलाइन करके लेंथ यह कह रहे हैं कि माली जी आपने लेंथ में एक दो तीन ऐसे लाइने दे दी और बच्चे को कहा बेटा इसको और में करो दूसरों की बात और जो समझ है उसको समझना यह डिफिकल्ट पार्ट है प्याजे का थियूरी में समझेंगे ए नरेटिव फॉर्म आफ थिंकिंग स्टोरी लाइक एक थिंकिंग है यह भी प्याजे की थियूरी का एक पार्ट है कि जिसमें वो कहते हैं बच्चे को यह कहा जाए कि चलो बिटा अपने स्कूल का मैप बनाओ तो वो बना लेता है इट में स्पेशियल अबिलिटी डिवैल्प होने शुरू हो गई है तो सीरियेशन का किस से संबंद लग रहा है आंसर दीजिए ज्यादा टाइम नहीं दूँगा येस हां बताता हूं आंसर भी वही है सीरियेशन जो एक एक्सपेरिमेंट किया था इन सीरियेशन है कि प्याजे ने एक्सपेरिमेंट किया कि बच्चे को स्टिक्स दे दी ये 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 और उनको कहा कि बेटा इसको अरेंज करो के इनक्रीजिंग और में तो बच्चा क्या करेगा बच्चा की करेगा जो ऐसे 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 तो अगर बच्चा ये correct लगा लेता है तो उसमें किसी object की dimension को understand करने और उसके बीच में relation देखने की ability डेवल्प हो जाती है जिसको उसने नामद दिया seriization के items को color wise भी हो सकता है length wise भी weight wise भी होता है लेकिन उसने height wise ही किया था question बनाने वाले ने वहीं से उठाया है साथ साल से पहले बच्चे ये नहीं कर पाते ये central idea जो उसकी theory का part है चलें आगे आगे चलते हैं नसीम five year old अच्छा या जो फर्स था seriation वही concept explain किया मैंने नहीं उसका answer six question का बीचे कर दिया ये वाला अजी हाँ serious a ए ये मन्हाइन बताया नहीं मैंने ठीग ए ये वाला ये इसी को explain किया नहीं कि है क्या है किया था ये भी उसी की ट्याजब कि जो है again ब्रश को भी और ये उसी में से लिया गया है और ये भी उसी में से लिया गया है इसलिए यह difficult question है क्योंकि सारे option प्याजे में से तीन को option डाले गए हैं आप confused हो सकते हूँ लेकिन यह situation very easy है अभी difficult वाले आने हैं वो हम करेंगे यहां पर से बापस चलते हैं next question की तरफ next question है देखना question को पढ़ना कैसे है वो साथ में थोड़ा सा बताऊंगा मैंने क्या किया नसीम मुझे कोई जरूरत नहीं है मुझे five year old क्यों क्योंकि मैं cdp का paper दे रहा हूं cdp का development development का संबंद है stage से stage के age से और age मैंने पकड़ ली यहां पर is a certain that ध्यान से ध्यान से पढ़ना अगर नहीं समझ रहा इधर से नहीं तो मैं बताता हूं आपको कैसे समझना यह थोड़ी difficult है that rolling out a ball of ball of clay into a snake creates more clay समझ आया के नहीं according to gene pya j what is the reasoning behind her thinking आपको यह बात समझ आई के नहीं अगर नहीं आई तो question he clear नहीं है उसको समझने की जरूरत लड़का है पांच साल का है जब पांच साल का बुलाना जब हम प्याजे की theory कर लेंगे तो आपने देख लेना कि यह first year second stage की बात कर रहा है अब भी आपने शायद theory ने की होगी तो वो लड़की है वो क्ले को ना मैं ऐसे समझाता हूँ आपको बहुत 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 इजी समझ आ जाएगा यहां से बनाया अब उसी मिट्टी का बनाया है तो अब बच्चा वही क्या कह रहा है पांच सल का है ना वो कह रहा है है कि यह वाली मिट्टी जो है ज्यादा है यह वाली वही मिट्टी से बनाया और यह ज्यादा है अब बताओ आंसर इसकी पोलिंग करेंगे कौन-कौन कह रहा है कि यह मिट्टी ज्यादा हो गई है अप्शन ए है यस हो गई है दूसरा नो दो आंसर है जल्दी से सेंट्रल आइडिया है प्याजे की थियूरी का तो यह कौन सी थिंकिंग है qqaba yg यह है एनी मिंस्टिग थिंग किंग इस टीटट स साथ barking सभी आए तो टाइम ज्यादा लगेगा मैं से समझा देता हूँ चैसा आपको होगे एनी मिस्टिग थिंकिंग एनी मिस्टिग जो हैं उनमें living के characteristics हैं centration वो experiment कराना पड़ेगा hypothetical deductive thinking highest thinking के आप hypothesis test कर सकते हो यह thinking जो है हम labs में science की labs में apply होते हैं जा scientific invention इस से होती है अब आप यह सोचिए कि age बच्चे की क्या है और क्या बच्चा scientific reasoning develop हो जाएगी transit transitive inferences को समझा देता हूँ जल्दी से इधर जाता हूँ चलो मैं आपको एक question पूछता हूँ आपने जवाब देना है polling करेंगे इसकी a b से बड़ा है ध्यान से सुन लेना सभी ने answer देना है और सिर्फ एक मिनट मिलेगा सिर्फ एक मिनट मिलेगा ठीक है ए बी से बड़ा है सी बी से चोटा है ए सी से चोटा है गलत या सही या logical process कह रहे हैं तो यह ट्रांजिटिव ठीगिंग है जिस में यह थोड़ा सा समझ लेना यार टाइम तो लगेगा थोड़ा सा समझ लेना ट्रांजिटिव ठीगिंग है आपको एक कथन दिया गया है प्रिंस इस दी गई है जो नोन है हना known क्या है A और B का relation बताया है ठीक है और दूसरे में B और C का relation बताया है A और C का relation नहीं बताया वो आपने इनके relation के base पर इन दोनों के ये known है के अननों ये भी known और ये relation unknown है वो मैंने question पूछ लिया के unknown क्या होगा relationship जो found कर लेता है उसकी logical thinking है जो नहीं कर पाता उसकी logical thinking अभी weak है ये कहना चाहता है प्याजे इसमें further search हुई है यहां तक बात करूँगा थोड़ी सी बात समझा देता हूँ problem क्या हुई है आप सोच रहे होगे मैंने polling नहीं की आप सोच रहे होगे कि मैं solve नहीं कर पाया बाद में प्याजे की इस theory पर research हुई है कि यह यह logical के साथ साथ memory की भी problem है memory memory mean के जो premises बताई गई थी क्या learner जैसे आपको मैंने कहा कि इनको retain करो तो क्या वो premises एक आपको याद रही retain हो गई है दूसरी जल्दी से retain हो गई है अगर वही retain नहीं हुई तो आप answer नहीं दे पाऊगे it means जो जिसकी memory strong है कि वो जल्दी से abstract concept जा idea को retain रख लेता है वो ही further logic कर सकता है तो यह बात प्याजे ने बाद में मानी थी आपके संधर्ब में भी ऐसा ही हुआ है कि आप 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 भी वो नहीं कर पाए अगर मैं इसको concrete बिदा देता अच्छा प्याजे ने कहा है कि साथ साल से पहले बच्चा यह solve नहीं कर पाता लेकिन बाद की research ने क्या कहा है कि अगर आप hint देते हो हिंट देते हो तो बच्चा साथ साल से पहले solve करना शुरू कर देता है for example मैं आपको पढ़ा रहा हूं मैं कहूं किया जब ए बोला गया था आप एकदम image बना लो ए बड़ी सी है बी जड़ी है चोटी है और बी और सी से सी चोटी बनाई है जल्दी सॉल्व कर लोगे तो यह strategies है जिससे आप logic बैटर कर लेते हो वापस चलते हैं यह देखने के लिए कि answer क्या है कि क्या क्ले का सांप बना लिया तो यह एनिमिस्टिक thinking है सेंट्रेशन है जहां अब ट्रांजिटिव इन फेंस है अब जल्दी से जवाब दे लो कि सेंट्रेशन होता है कि आप एक आपने सेंट्रेशन का भी मीनिक सुन लो कि आप एक आस्पेक्ट को पर फोकस कर रहे हो आपने यह देखा कि यार यह साइज इसका बड़ा हो ग स्पीकर बन करके बोलो भी आपने यह नहीं देखा कि वो वही उसी में से मिटी में से बना हुआ है कि तो जब एक पर फोकस कर जाते हैं एक आस्पेक्ट पर फोकस जान सेंट्र कर जाते हैं उसको बोलते हैं अब बोलो राइट आंसर एज option polling start हो रही है हो गया यस बी सबसे ज्यादा जा रहा है और जो right answer बताने लगा हूँ मैं right answer is B किसी ने यहां पर बात करनी है explain करूं इसको यह देख लीजिए अपने करी दी एक्समें इसको अगर नहीं जब मैं explain कर रहा तो यह दिखाई दे रहा था कि डिस्प्ले हो गया था वो यह दिखाई दे रहा था बस वो centration वही है कि अपने उसमें अंसर ही बोल दिया था था आपको बड़ी ध्यान से सुनना होगा अब मैंने क्या किया जो इतना लंबा टाइम लेती है प्याजे की तियोरी उसके चार concept आपको बड़ी तेजी से बता दिये confusion होगी तियोरी करेंगे बात में लेकिन exercise साथ साथ में करते जाएंगे यह difficult question में से एक है नेक्स्ट है वाइगोस्थ की नहीं पीछा छोड़ा ना theory of cognitive development वाइगोस्थ की theory है cognitive development की theory कल बात की थी मैंने तीन theory बताई थी प्याजे की ब्रूनर की और वाइगोस्थ की कोगे निट की है along with principle of लेकिन साथ में कौन सा principle उन्होंने दिया है any guess any guess easy question है जब आप theory पढ़ लोगे any guess social constructivism behaviorism psycho analysis और यूनिवर्सलिजम वैसे इतना शायद पता होगा कि जो अच्छा आंसर दे रहे हैं psycho analysis जब भी आये तो segment fried जो father psychology के भी फादर उनको बूला जाता है आपका right answer क्या हा रहा है option a social constructivism yes right answer देख लीजिए कैसे है देख लीजिए कैसे है यह भी central idea में सोचना कैसे है प्याज ने तो यहां सिर्फ बाइगौस्तकी की बात करूंगा यह वाइगौस्तकी है वाइगौस्तकी ने यह कहा था कि अगर बच्चा दूसरे बच्चे जांटीचर जांकिसी के साथ interaction करता है ठीक है और एक बच्चा जो interaction white से बना लेता हूं इसको pen कहां है यह कर दिया यह वाला कर दूं यह रेड कर लेता हूं यह रेड वाला जो बच्चा है ना यह एक बच्चे के साथ मिलके discuss कर रहा है discuss easy word बर रहा हूं नहीं तो word आएगा इंटर सब्जेक्टिविटी सब्जेक्टिविटी इस पर भी question आएगा ठीक है तो वही lesson यह कर रहे हैं वही lesson यह कर रहे हैं आप बताओ कि कौन ज्यादा लर्न करेगा जल्दी लर्न करेगा enjoyable लर्न करेगा दो आपको option दी गई हैं आप polling करोगे ए जो interact कर रहे हैं बी जो interact नहीं कर रहें कौन ज्यादा लर्न करेगा जल्दी से polling answer yes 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 वापिस आजो तो यही वैगोस्त की कहता है यही उसकी theory है वो कहता social interaction से यही उसका principle था जो उसमें पूछा गया है social constructivism के हम knowledge को construct करते हैं लेकिन दूसरे के साथ discuss करके better होती है that is why प्याजे की theory में एक word add हो जा नेक्स चलते हैं बहुत पीछे रहें गया विच आफ दी फॉलविंग इस टाम यूज़ बाइगास्त की टू डिस्क्राइब चाइड्स एक्ट आफ स्पीकिंग तू हर सेल्फ प्राइवेट स्पीच टाक अलाउड स्कैफोल्डिंग इगोसेंट्रिक स्पीच येस इन में से most important most important क्या है कि वही behavior है मैं एक वीडियो दिखाता हूं उसमें देख लीजिए आप easy हो जाएगा किसी ने answer देना है देख लीजिए answer सोच लीजिए मैं आगे explain करने लगा answer आगे अहां दो answer आप ये concept मैं अभी clear करता हूं which of the following is a term used by वेगौस्त की तु describe child's act of speaking herself बच्चा अपने आप से बात कर रहा है उसको क्या बोलते हैं येस private टाक allowed scaffolding egocentricism है ये भी देख रहा है ध्यान से पढ़ना egocentricism है egocentric speech नहीं है speech नहीं है येस आगे polling ओके private speech लेववगौस्त की private speech इसकी explanation दो लेट हो जाएंगे फिर आगे चलके बात करेंगे इसकी बात याद रखनी पी से प्याजे नहीं वी कर देना इसको उल्टा अगर ये पूछा जाए private speech किसने यूज किया वही टर्म है कोई बच्चा अपने आपसे बात कर रहा है वाई गौस्त की ने private speech कहा था लेकिन प्याजे ने प्याजे ने egocentric speech कहा था ये difference भी है नेक्स चलते हैं यहां इसको रब करेंगे आगे चलेंगे काफी लेट हो गए हैं फिर आज विच आफ दी फॉलिविंग केरेक्टर राइज दा प्रोग्रेसिव क्लास्रूम रजी याद रखना प्रोग्रेसिव क्लास्रूम कुछ नहीं है फिर वगास्त की जॉन डीवी ब्रूनर प्याजे इनकी इंप्लिकेशन है जिसमें सोशल ग्रूप भी होगा वो सारा कुछ एक्टिव होंगे बच्चे वह मैं साथ आपको एक क्लास होंगा जिसमें सोशल कंस्ट्रक्टिविजम कंस्ट्रक्टिविजम पढ़ाऊंगा कि आपको पैडगोजी फूल पर अप्लाई कर सकते हो एक है प्रेक्टिस है रैपिटिशन अबिल्टी बेज्ड ओन फिक्स सेग्रेगेशन आप बच्चे की डिवीजन कर देजिए इंटेलिजेंट है लो इंटेलिजेंट है को लैबोरेटिव लर्निंग दो बच्चों को तीन बच्चों का छोटे-छोटे ग्रूप बनाके उनको लर्न करने के लिए कहना यूज ऑफ रिवाड एंड पनिश्मेंट अगर गलत किया तो पनिश्मेंट अगर सही किया तो शाबाज बेटा तो इसमें से प्रोग्रेसिव एज्जुकेशन कौन सी है यह सांसर दे दीजिए पोलिंग स्टार्ट हो रही है फर्स्ट है ड्रिल र मिला दो यार आपस ने बात करके कर लेंगे आपस में बात करेंगे तो ज्यादा लर्न करेंगे आपका आंसर आगया जी C answer आया है सबसे ज्यादा A किसने सोचा है ये बताइए ज़रा एक मिनने बात कर लें वैसे कि टाइम कम है एक ऐसे सोचा आपने एक ऐसे सोचा जब आपको table जाँ फार्मूले जाँ fundamental skills हमें कराते हैं reading, writing तो drill और practice से हमें कराई गई है Indian education system में तो यही system को change करने के लिए national curriculum framework जो 2022 और national education policy जिस पर paper भी आते हैं कहां चला गया भी तो वो emphasize कर रहे है progressive education को apply करें यह जो है हमारी traditional जो teaching learning है उसके जो part है तीक आगे चलते हैं next question अब थोड़े easy आएंगे मेरे खाल theory में से नहीं होगे a child has a ability to understand the intention and desires of others दूसरों की इच्छाओं को समझना है special, special होता है रजे space से related देखो question में space से related है कुछ interpersonal interpersonal होता है यह एक बंदा और यह दूसरा बंदा और यह इसके साथ यह इसको समझ रहा है इसको बोलते हैं interpersonal नहीं intra है intra होता है within intra को यहां समझाने लगा हूँ intra mean आप अपने आपको समझ रहे हो self को समझ रहे हो intra mean within तो next है naturalistic intelligence जो कुद्रत को सबसे ज्यादा समझता है उसकी care करता है कुद्रत की समझ ज्यादा आती है plants में water में ज्यादा रहता है वो उसकी care मतलब करता है एक ऐसे person होते हैं interpersonal intelligence कौन कहता है wrong answer बिल्कुल wrong answer कौन कहता है और कौन कह रहा है display कीजिए ये लड़की जूट बोल रही इसको नहीं follow करना इसको बिल्कुल follow नहीं करना feature में है okay ये है नाम क्या है आपका पहले नाम बोलो अपना साक्षी ठाकवर साक्षी very good साक्षी very good शाबश interpersonal देखना वाइगौस्तकी ने बात की थी वहाँ भी interaction उसको prefer किया आगे question आया group activity वहाँ भी social, cultural ये dominant करते हैं पेडागोजी में भी करेंगे यहाँ पर multiple intelligence gardener की theory है उसने 8 तरह की अब 9 तरह की intelligence आ रही है तो inter का मतलब है आप दूसरे को समझ रहे हो बस इतनी सी बात है आगे चलते हैं शाक्षी के लिए शाबाश बाकी जिनको ठीक था कितने परसंट का ठीक था 65 का ठीक था भी very good next question है which of the following statement is proposed in national education policy अब मैं कुछ नहीं बताऊंगा आप जल्दी से बताओ के central idea मैं underline कराऊंगा अब वीडियो लंबा हो रहा है अब मैं क्या करूँ बई टाइम हो रहा है being educated in one's mother tongue is determined to educational and technological advancement आपको पता है national education policy के बारे में अपने पढ़ा है कुछ के नहीं अगर नहीं पढ़ा मैंने एक वीडियो बनाया है उसमें 115 question में सारी policy मैंने चार बार policy पढ़ी है 115 है अगर आप कहोगे तो circulate कर दूँगा क्योंकि आपके 3-4 question आने ही आने है national education policy में repeat हो रहे है मैं आप circulate कर दूँगा तो एक mother tongue मैंने जानबूज के underline किया कि ऐसे aspect पर focus किया गया है school should encourage to speak English English को promote किया गया है मंदर यह व्रोधी होगे इतका मैंने जानब एक ठीक होगा multiculturalism great cognitive benefit for young students important aspect है यह भी important aspect है bilingual दो भाशा में पढ़ाना approach जैसे English है उसको mother tongue और English दोनों बोल बोल के पढ़ाना इसको bilingual बोलते है students hamper यह नश्ट करती है ना उसको तो इसमें से मेरे खल में ज्यादा option तो नहीं है शायद ऐसा ही होगा choose करना है आपने देख लो भी mother tongue और decision ले लो मैं आगे दिखाता हूँ यह रहा नहीं है option नहीं है इसके इसके option होगे अच्छा वो misplaced होया है अब आप यह बताओ कि first right answer है के नहीं है no sir being educated in one's mother tongue क्योंकि यह दूसरा question था जिसके combination बनने है एक भी ठीक हो सकता है ज्यादा भी ठीक हो सकते हैं तो आपको क्या लगता है किस पर ज्यादा जोर दिया गया होगा मैं सीधा बता देता हूँ इसका answer भी नहीं बताओंगा आपने फुद देख ले ना mother tongue पर जोर दिया गया है full freedom दी गई है bilingual पर even local teacher appoint करो national education policy कहती है और interview उसकी mother tongue में हो ना कि English में ठीक तो सबसे ज्यादा जो reject हो रहा है यहाँ idea वो यह है कि should encourage to speak English ऐसी कुछ नहीं है उसने freedom दी है three language formula जो युगो युगांतरों से चला रहा है उसको accept किया है लेकिन maximum flexibility दी है और multi-culturalism को multi-lingualism को yes उन्होंने एक answer नहीं है ना इसमें ज्यादा answer है ठीक इस लिए छोड़ रहा हूँ इस लिए छोड़ रहा हूँ खुद देखो और bilingual को भी bilingual को बहुत जोर दिया है अब आप खुद देख लो कि कौन कौन से ठीक है इंग्लिश वाला तो उड़ गया जैंडर रोल जैंडर रोल पता है कि आप मेरी बहन हो तो आपने kitchen का काम करना है आपने मेरे रखडी बांधनी है आपने मेरे जो है मैं आपको मेरा रोल क्या होगा मैं आपको college से school से लेने जाओंगा मैं market की काम करना gender role learned है नकल से सीखते है biological है जनम से ही पैदा होता है genetically है दोना का मतलब बिल्कुल सेम है एक बाद याद रखना अगर genes यहां भी आता है वहाँ heredity आ गई nature आ गया और biological भी आ गया तो कि genes biology ही है genes तो right answer जल्दी yes right answer आ गया right answer जल्दी से gender role learned है imitate करते हैं यहां पर गलत लिखा है imitate करना आना है imitation ओके नकल से जहां biological है construction genetical है yes answer आ गया आपको सिखाया जाता है कि आपने kitchen में जाना है कि आप जनम से ही जब बड़े हो रहे थे तो लड़की थे तो kitchen में जाने लगे नई सिखाया जाता है इस बिल्कुल learned है that is why syllabus में है वो कहते wrong learning करवा रहे हो जेंडर की book का पूरा निचोड दे रहा हूं कि wrong learning कि male और female के आपने रोल different बनाए है male क्यों नहीं किचन में जाएगा वो क्यों नहीं को करेगा female क्यों नहीं अपने ब्रदर को स्कूल में लेने जा सकती तो that is why equality आये role specific ना हो इसलिए syllabus में लगाया गया है और यह social construction है यह भी याद रखना primary goal of continuous and comprehensive evaluation is देख लो को कौन सा है to compare the student's performance with other एक बच्चे को दूसरे से compare करना दूसरा to assess CCE का concept भी largely constructivism से ही आ रहा है क्योंकि formative assessment और learning as यह एक दो हिंट देदू आपको यह अभी time हो जाएगा to assess children's understanding and modify the curriculum and pedagogy for student हाँ उसको बच्चे को देखना और उसके अनसार जो है अपने teaching को modify कर लेना यह बच्चे को लिखना कम आता है इसको extra लिखने की practice जहां extra इसकी class लगा के इसको extra method से पढ़ा दूँ ऐसे to assign rank अच्छा first कौन आया second कौन आया तारे जमी पर film कहां से शुरू होती है यहीं से इशान zero rank last बताना है अच्छा जब rank कर रहे हैं अभी तो compare ही कर रहे हैं न यह similarity देखिए जब दो same आ जाएं तो probability of जो है कम हो जाती है वो option ठीक नहीं होता तो declare students as past और fail in particular subject यह past है यह fail है जहां यह बताना चाहिए यह बच्चे में यह खुबियां है इसके कम marks हैं लेकिन यह आर्ट में बहुत अच्छा है music में बहुत अच्छा है हां math में है तो math में इसको extra coaching ऐसे बताना चाहिए detail में qualitative जहां past fail dichotomous ऐसे बताना चाहिए right answer होगी आप बताइए compare करना है rank बनाने है बच्चों के जहां modify करना है एक strategy अभी बवता देता हूँ पीछे strategy आ गई है पर उसको blindly follow मत करना आपको बताने लगा हूँ yes right answer 90% का ठीक है मेरे ख्याल में 82 का ठीक है to compare दा नहीं नहीं ठीक है to compare दा wrong है rank भी wrong है past fail भी wrong है ये वाला hint देने लगा हूँ ये apply नहीं करना ये apply नहीं करना पहले इस class में मेरी में नहीं apply करना please जो जब आपकी reasoning खत्म हो जाए तो ये देखना long tail वाला कौन सा है long tail वाला probably हम percentage इसी में से निकालेंगे कितने answer आए हैं जो probably right हो रहे हैं क्योंकि बहुत सारे question बनाने पड़ रहे हैं यहां नहीं पता हूँगा तो जब आपकी reasoning काम ना करे तो prefer कीजिए यार long tail वाला ठीक होने की उस पर reasoning कीजिए फिर answer दीजिए तुका बिलकुल zero मतलगा ये उस पर सोचके लगाईए कि यार ये बला बैटर हो सकता है अच्छा next है राइट अंसर पता चल गया ना ये बला B है ओके before deciding question खतम कर दे class ये last कर देख लो आप ये 15 हैं आदे हो जाएंगे आदे हैं 15 हैं ये हो जाएंगे before deciding an assessment method for her class देखिए एक हिंट बताता हूं आपको के ये question है ना उसने डाला है madam ने डाला है sir ने नहीं डाला what all should what all should the teacher keep in mind ये मेरे खियाल में यहां है मेरे पास who is going to use the result beside me अच्छी तरह समझ लिए question क्या है आप ना कोई assessment method के बच्चों की learning की assessment करनी है तो आपको क्या मन में रखना चाहिए कि ये मन में रखना चाहिए कि यार इस result को use किसने करना है मेरे इलावा और किसे ने use करना है what is the best way to find out learning curve of learning curve of individual student हर बच्चे की learning curve learning curve होती है जैसे यहां पर बता लिता हूं अब तो लास्ट ही है अब तो लगा लू टाइम दो मिनटी लगने है यह रहा आपका learning curve मान लीजिए बच्चे के efforts है ठीक है यह नहीं दिखाई दे रहा हूं दूसरा कर लेता हूं या लोगाला बच्चे के efforts है दिखाई दे रहा है येस बच्चे के efforts इधर चलो efforts लिख लो कितने उसने efforts किया है और इतना कितना उसने learning की learning तो ये efforts एक, दो, तीन, चार, पांच और ये height इसकी learning की तो देखने है जैसे effort बढ़ रहे है वैसे ही करव बढ़ रही है जहां change हो रही है हर बच्चे की करव होगी तो effort कम में कोई बच्चा गेन ज्यादा कर रहा है कोई ज्यादा effort के बाद भी कम गेन कर रहा है तो ये individual बच्चे की ये गेन करनी, क्या ये मन में रखना चाहिए question ये पूछा गया है एक था कि किसने use करना है दूसरा है के learning curve individual student की बना ले which method would help to reflect on my pedagogy, कभी भी जहां reflect word आए जहां भी reflect word आए उसको जट से अच्छे से एकदम से underline करना और सोचना के ये probably ज्यादा ठीक हो सकता है, क्यों ठीक हो सकता है context word आ गया reasoning word आ गया reasoning तुझे पंटेक्स और ये तो आप रखो ना my part of pedagogy which method would help to label the segregate student कि ये बच्चा नलायक है और ये बच्चा फश्यार है इशान जो नलायक है जैसे तार रिजजनी पर होता है ये करना है, अब देखो कि total इसमें से क्या करना है ये यहां पर class खत्म होने लगी है और आपको option देखना है ये रहा, ये रहा, ये रहा क्या दूसरा और तीसरा ठीक है जहां फूर्थ ठीक है जब तीसरा और चौत्था ठीक है जब दूसरा ठीक है कौन कौन से ठीक है देख लो ज्यादा टाइम नहीं दूँगा ये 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 भी है भी साथ में सॉरी एक, दो, तीन सॉरी एक, चार दो, तीन, चार एक और दो पिशक दुबारा देख लो फर्स्टु सेक्ट नहीं, A, B, C, D नहीं देखना इसको पोलिंग को खत्म करना दुबारा से देख ले, दुबारा देखो आपने देखना है कि ए ठीक है, ये वाला फर्स्ट के रिजल्ट दूसरों किस-किसने यूज़ करना है, ये ध्यान में रखना है, बेस्ट वे क्या है लर्निंग कर्व इंडविजिल की बन जाए और बच्चे और बच्चे की हल्प करूँ के रिफलेक्ट अपनी पेड़ागोजी पे करने के लिए और मैं लेबल लगाना है ये हुशार है, ये नलाइक है तो इन चारों में से कौन कौन सा ठीक है पहला, दूसरा, तीसरा जाँ पहला और ये कॉंबिनेशन आप बना लीजिए इसमें से अंसर देना है, ये देखिए कहां, ये लिखा है ये ये ये, ये देख रहा है ये बना लिए अंसर, बना लिए येस सर चलो, बोलो अब दो आंसर, लास्ट है इसके बाद में 15 कॉश्चन रहेगे ये कल डिस्कस कर लेंगे आपने फीडबेक ज़रूर देनी है मुझे, कि आज क्या कमिया रही येस, आगए अंसर येस सर अंसर रले मिले है सर डी ओप्शन है, पता नहीं वान और टू वान और टू थ्री में क्या प्रॉब्लम है विच मैथड ये पैनल लेने लगा हूँ विच मैथड वुड हेल्प मी टीचर कह रहा है टीचर तू रिफ्लेक्ट ऑन माई पैडागोजी पैडागोजी मीन टीचिंग, साइन्स ओफ टीचिंग कौन सा मैथड मेरी मैंने तो अंडरलाइन किया था रिफ्लेक्टिव डाइरी, रिफ्लेक्टिव लॉग, रिफ्लेक्टिव टीचिंग, रिफ्लेक्टिव लर्निंग ये वर्ड तो बार बार यूज होंगे बार बार यूज होंगे, रिफ्लेक्टिव होता क्या है कि आपने कोई काम कर लिया, मैंने टीच कर दिया मैं सोचो आज मैंने यार क्या गलत किया क्या अच्छा किया मैंने कागज लेके क्यों एक एक बच्चे के पास गया यार बताओ मुझे मेरी पहले दिन की जो टीचिंग थी उसमें प्रॉब्लम क्या आई मैंने क्यों लास्ट में लिखा कि यार मुझे नेगिटिव फीड़ब आपकी हेल्प ले रहा हूं मैं वही कंस्ट्रक्टिविजम को यहां अप्लाई कर रहा हूं तो अगर इसका रैंक भी निकालना है तो रैंक नंबर वन पर रिफ्लेक्शन आएगी रिफ्लेक्शन और निव एजुकेशन पॉलिसी रिफ्लेक्शन को नहीं छोड़ेगी आपको मिनिममम इतनी बार मिलेगा कोई भी सैट आए आपका कोई दिन में पेपर हो इतनी शिफ्ट होनी है यह आएगा इतना इतना पका है कि यह राइट अंसर होता है तो यहां मल्टीपल आप्शन है तो यह भी राइट अंसर है तो राइट अंसर हुआ फरस्ट भी कि मै ने भी करना है जब बच्चों ने भी करना है गुड सभी के लिए होना जाए न रिजल्ट तो ये भी है कि वेस्ट वे के करव बन जाए बच्चे को उसकी feedback मिल जाए हना मैं मेरी भी feedback जैसे मांगता हूं तो that is why this is right answer a b c d यहां तक कोई question पूछना है end of the class feedback जरूर दीजे negative